Hello my dear friend and my dear student, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं आप लोगों को इस समय B.A. द्वितीय वर्ष से और चतुर्थ सेमेस्टर से पाश्चात्य राजनीतिक विचारक यानी कि western political thought पढ़ा रहा था और western political thought के अंतर्गत मैं आपको यूनिट एट पढ़ा रहा था। और यूनिट एट में आज मैं आपको जॉन रॉल्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। यूनिट एट में आपका जॉन रॉल्स है, हन्ना आरेंट है और माइकल ऑक्साट है। तो हन्ना आरेंट मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया है। इस वीडियो में मैं जॉन रॉल्स के बारे में बताऊंगा, जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत। और यह जॉन रॉल्स का जो न्याय सिद्धांत है यह विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह अक्सर आते हैं और लगभग हमेशा जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत क्या है इस पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए चलते हैं जॉन रॉल्स की तरफ। थोड़ी बहुत जॉन रॉल्स के बारे में हम संक्षिप्त जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि संक्षिप्त जानकारी ले लेने पर उसके विचारों का हमें पता चलता है, उसकी परिस्थितियों का पता चलता है कि उसने, उसने किस तरह से अपने विचार डेवलप किए। तो जॉन रॉल्स, जिसका पूरा नाम जॉन बोर्डले रॉल्स, जिनका पूरा नाम जॉन बोर्डले रॉल्स है, उनका जन्म 21 फरवरी 1921 को बाल्टीमोर, मेरीलैंड, अमेरिका में हुआ था। बाल्टीमोर में हुआ था, जो मेरीलैंड में पड़ता है, और यह मेरीलैंड जो है अमेरिका में है। जॉन रॉल्स बचपन से ही प्रतिभा के धनी थे। उनमें बुद्धि बहुत तेज थी, सोचने समझने की क्षमता बहुत तेज थी, तत्कालीन परिस्थितियों को वह बहुत अच्छी तरह समझ सकते थे। अतः उनका उनकी जो उनकी अतः उनकी जो रुचि होती है वो पढ़ाई की तरफ होती है, पढ़ाई की तरफ उनका ध्यान आकर्षित होता है और वह बाल्टीमोर में ही अपनी प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करते हैं। और प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के पश्चात वह प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में जाते हैं। प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से उन्नीस सौ तिरालीस में वह ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करते हैं। उन्नीस सौ तिरालीस में ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल करने के पश्चात वह उन्नीस सौ तिरालीस से उन्नीस सौ छियालीस तक सेना में रहते हैं। उन्नीस सौ तिरालीस से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक सेना में रहते हैं। लेकिन जैसे ही उन्नीस सौ पैंतालीस में जापान के हिरोशिमा और नागासाकी नागासाकी पर परमाणु बम का हमला होता है, वैसे ही उनका यह उन वैसे ही सेना से उनका मन भटकने लगता है और वह सेना को छोड़ देते हैं। उन्नीस सौ छियालीस में वो सेना उन्नीस सौ छियालीस में वह सेना को छोड़ देते हैं और फिर वह फिर वह अध्ययन की तरफ लग जाते हैं। उनका ध्यान अध्ययन की तरफ लग जाता है और उन्नीस सौ पचास में वह प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से पीएचडी की उपाधि प्राप्त करते हैं। पीएचडी की उपाधि वह 1950 में प्राप्त करते हैं। कहाँ से? प्रिंसटन यूनिवर्सिटी अमेरिका से। जब 1950 से वह प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री प्राप्त करते हैं, उसके पश्चात वह अध्यापन में लग जाते हैं और सबसे पहले उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरपन में प्रोफेसर हो जाते हैं कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में। कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में वह प्रोफेसर हो जाते हैं और कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर होने के पश्चात वह विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्ययन अध्यापन करते हैं। वह विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्यापन करते हैं और अंततः उन्नीस सौ बासठ में वह हार्वर्ड विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर हो जाते हैं। उन्नीस सौ बासठ में वह प्रोफेसर हो जाते हैं दर्शन शास्त्र के, हार्वर्ड विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हो जाते हैं। तो जॉन रॉल्स ने विभिन्न लोगों को पढ़ा, विभिन्न लोगों को पढ़ा था। उसने प्लेटो को पढ़ा था, अरस्तु को पढ़ा था, हाब्स, लॉक, रूसो को पढ़ा था। विभिन्न विचारकों का प्रभाव जॉन रॉल्स के ऊपर पड़ा था। जॉन रॉल्स के विचारों के ऊपर विभिन्न विद्वानों का प्रभाव पड़ा था। इन्होंने विभिन्न विद्वानों का अध्ययन किया था। कांट का अध्ययन इन्होंने किया था, रूसो का अध्ययन किया था, रूसे के, रूसो के सामाजिक समझौते, रूसो का सामाजिक समझौता का सिद्धांत जो है उसका अध्ययन किया था, बेंथम के उपयोगितावाद का अध्ययन किया था। इस तरह से विभिन्न विचारकों का प्रभाव भी इनके ऊपर पड़ता है। यह तत्कालीन सामाजिक व्यवस्था में व्याप्त विभिन्न जो विषमता होती है या असमानता होती है उसको दूर करने का प्रयास करते हैं और इस दूर करने के लिए, विषमता को दूर करने के लिए, न्याय की स्थापना करने के लिए यह उन्नीस सौ सत्तावन में एक पत्रिका में एक लेख प्रकाशित इनकी होती, पत्रिका में एक लेख लिखते हैं, justice as a fairness, justice as a fairness. यह पब्लिश, यह उन्नीस सौ सत्तावन में इनकी रचना पब्लिश होती है। यह एक लेख के रूप में होता है। उसके पश्चात इनकी जो पुस्तक आती है सबसे फेमस है ये थ्योरी ऑफ जस्टिस उन्नीस सौ इकहत्तर में इनकी सबसे फेमस पुस्तक होती है और यह पूरे राजनीति विज्ञान के जगत में तहलका मचा देती है, चिंतन के क्षेत्र में तहलका मचा देती है। इस पुस्तक से जॉन रॉल्स को वही स्थान प्राप्त हुआ जो प-, जो प्राचीन यूनान में प्लेटो को प्राप्त है, अरस्तु को प्राप्त है, आधुनिक युग में मैकियावेली को प्राप्त है, आधुनिक युग में मैकियावेली को प्राप्त है। इसी तरह से बीसवीं सदी में, बीसवीं सदी में रॉल्स न्याय के एक महान प्रतिपादक बन जाते हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में थ्योरी ऑफ जस्टिस पुस्तक लिखने के पश्चात उन्नीस सौ तिरानवे इनकी दूसरी पुस्तक पब्लिश होती है पॉलिटिकल लिबरलिज्म, पॉलिटिकल लिबरलिज्म। फिर एक कलेक्टिव पेपर्स और the law of law of peoples, इनकी ये जो है पुस्तक प्रकाशित होती है, एक कलेक्टिव, कलेक्टिव पेपर्स और the law of people इनकी पुस्तक प्रकाशित होती है। कलेक्टिव पेपर्स में 1950 से लेकर 1956 तक इन्होंने जितनी भी रचनाएं लिखी हैं उन रचनाओं का संग्रह है। और the law of people जो 2001 में पब्लिश होती है, यानी कि बहुत बाद में पब्लिश होती है, इसमें उन्होंने न्याय को अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में प्रतिस्थापित करने का प्रयत्न किया है। इनकी जो नेक्स्ट पुस्तक है lectures on the history of moral philosophy, lectures on the history of moral philosophy, यह 2000 में पब्लिश होती है। जो अंतिम पुस्तक है Justice as fairness a restatement, यह 2001 में पब्लिश होती है। इस तरह से जॉन रॉल्स विभिन्न पुस्तकें लिखते हैं और विभिन्न पुस्तकों में, अपने सभी पुस्तकों में सामाजिक न्याय की स्थापना करते हैं, न्याय की स्थापना करते हैं। परंतु कि 24 नवंबर 2002 को जॉन रॉल्स की हार्ट अटैक से मृत्यु हो जाती है। तो इस तरह से जॉन रॉल्स से वह मृत्यु की गोद में समा, समा जाते हैं। लेकिन जॉन रॉल्स ने जो थियरी दी, जो उन्होंने सिद्धांत दिया, उसको हम आज भी पढ़ते हैं। जब हम न्याय की बात करते हैं तो हमारे मस्तिष्क में ये एकाएक ही जॉन रॉल्स की याद आ जाती है कि जॉन रॉल्स ने न्याय का क्या सिद्धांत दिया है। तो जॉन रॉल्स का जो न्याय सिद्धांत है यह नेट की परीक्षाओं में भी पूछा जाता है और विभिन्न B.A. और एमए की परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। आइए हम चलते हैं अब, आइए अब जॉन रॉल्स के न्याय को समझते हैं। क्योंकि बीसवीं शताब्दी में अमेरिका का जो वातावरण होता है वह सामाजिक विषमता का वातावरण होता है। काले और गोरे के बीच भेदभाव, अमीर और गरीब के बीच भेदभाव, पूंजीपति और श्रमिक के बीच भेदभाव, अधिकारों को लेकर भेदभाव, स्वतंत्रता को लेकर भेदभाव इत्यादि तमाम प्रकार इत्यादि विभिन्न प्रकार की विषमताएं समाज में व्याप्त थी। रॉल्स क्या कहते हैं कि न्याय की महत्वपूर्ण समस्या क्या है, यानी पहले न्याय की समस्या को हम न्याय कैसे स्थापित कर सकते हैं, न्याय समाज में कैसे स्थापित कर सकते हैं। जैसे आपने प्लेटो के न्याय को भी पढ़ा है, प्लेटो भी सामाजिक समानता की बात करता है और त्रिवर्गीय विभाजन करता है समाज का। अरस्तु ने वितरणात्मक न्याय की बात कही है। इसी तरह से विभिन्न विद्वानों के द्वारा न्याय की परिभाषा और न्याय की संकल्पना प्रस्तुत की गई है। तो रॉल्स ने पहले सामाजिक परिस्थितियों का अध्ययन किया कि विषमता कहाँ कहाँ व्याप्त हैं और विषमताओं की, विषमताओं को कैसे हम दूर कर सकते हैं। तो विषमताओं का विश्लेषण करके, अध्ययन करके उसने न्याय की समस्या को जाना कि न्याय की समस्या क्या है। रॉल्स सामाजिक रॉल्स सामाजिक विषमता का अध्ययन करने के पश्चात जो न्याय की समस्या, न्याय की समस्या जो उनको मिलती है, वह यह है कि वह देखते हैं समाज में कि प्राथमिक वस्तुओं का न्यायपूर्ण वितरण हो, यानी कि प्राथमिक वस्तुओं का न्यायपूर्ण वितरण कैसे हो। प्राथमिक वस्तुएं जैसे उपभोग की वस्तुएं, खाना पीना वगैरह, विभिन्न संसाधन, ये जो प्राथमिक वस्तुएं हैं जो व्यक्ति के विकास के लिए या व्यक्तियों के जीवन के लिए अति आवश्यक होती है, जो मूलभूत जो बेसिक चीज़ें होती हैं वह बेसिक चीज़ें हर व्यक्ति को मिलनी चाहिए। हम देखते हैं कि समाज में जो बेसिक चीज़ें होती हैं वह किसी को अधिक मिल जाती हैं, किसी को कम मिलती हैं या किसी को बिल्कुल नहीं मिलती हैं, यानी कि जो योग्य होता है उसको नहीं मिलता है, जो अयोग्य होता है उसको मिल जाता है। तो रॉल्स न्याय की समस्या को, न्याय को समस्या को इसी तरह से दूर करना चाहते हैं कि जो योग्य हैं उसी को वह प्राप्य हो, यानी कि जो योग्य व्यक्ति हैं उसी को विभिन्न वस्तुएं मिलनी चाहिए, विभिन्न वस्तुएं मिलनी चाहिए। तो यह प्राथमिक वस्तुओं का न्यायपूर्ण वितरण हो और अधिकार, क्योंकि सभी लोग चाहते हैं कि उनके पास अधिकार हो, हम भी चाहते हैं कि हमारे पास अधिकार हो, अधिकारों के द्वारा हम अपना विकास करें, अपना कार्य करें। आप भी चाहते हैं, वो भी चाहते हैं, मतलब सारे समाज के सारे लोग अधिकारों की बात करते हैं, सारे लोग चाहते हैं कि उनके पास अधिकार हो, उनके पास स्वतंत्रताएँ हों, अधिकार हो और स्वतंत्रताएँ हों। क्योंकि जितनी स्वतंत्रता मुझको होनी चाहिए उतनी स्वतंत्रता आपको भी होनी चाहिए, उतनी स्वतंत्रता उनको भी होनी चाहिए, यानी कि समाज के सभी वर्गों को स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए, अधिकार प्राप्त होना चाहिए, तभी समाज में न्याय की स्थापना हो सकती है। इसके अलावा सभी को शक्तियाँ मिलनी चाहिए, सबको समान अवसर मिलना चाहिए, सबको शक्तियाँ मिलनी चाहिए, सबको समान अवसर मिलना चाहिए। आय और संपदा का उचित वितरण होना चाहिए, आय और संपदा का उचित वितरण होना चाहिए। यानी कि रॉल्स का कहना है कि जो हम आय के साधन हैं, आय का साधन का उचित वितरण हो। हम चूँकि आय के साधन, आय की समानता हम कर, आय आय में हम समानता स्थापित नहीं कर सकते हैं, हम सबको अमीर नहीं बना सकते हैं, सबको अमीर नहीं बना सकते हैं। तो जॉन रॉल्स का यह कहना है कि हम अत्यधिक समानता की स्थापना नहीं कर सकते हैं समाज में, और अत्यधिक समानता होनी भी नहीं चाहिए। सामाजिक विषमता तो होनी चाहिए, लेकिन इतनी अधिक न होनी चाहिए कि कुछ लोग भूखों मर जाएं और कुछ लोगों, कुछ लोग राशन का भंडार कर लें, यानी कुछ लोग बहुत अमीर हो जाएं, कुछ लोग बहुत गरीब हो जाएं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो रॉल्स सामाजिक समानता की स्थापना करना चाहते हैं। वह कहते हैं कि सबको आत्मसम्मान के साथ जीने का अधिकार है, सबको गौरवपूर्ण जीवन जीने का अधिकार है, सबको पद और प्रतिष्ठा बनाए रखने का अधिकार है। तो ये सारी जो समस्याएं हैं, न्याय की सारी समस्याएं हैं, इसको हम कैसे स्थापित कर सकते हैं समाज में? हम देखते हैं कि समाज में यह कुछ लोगों को प्राप्त है, कुछ लोगों को नहीं प्राप्त है, कुछ लोगों को यह समाज में प्राप्त है और कुछ लोगों को नहीं प्राप्त है। तो हम क्या ऐसा करें कि समाज के समस्त लोगों को यह प्राप्त कर सकें, सब समाज के समस्त लोगों को यह उपलब्ध कर सकें। तो रॉल्स ने अपने न्याय के सिद्धांत को शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय कहा है।
रॉल्स ने अपने न्याय सिद्धांत को शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय कहा है, क्योंकि इसके माध्यम से तात्विक न्याय की भी स्थापना की जा सकती है। तात्विक न्याय यानी कि प्रक्रियात्मक न्याय और तात्विक न्याय, तात्विक न्याय यानी शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय के द्वारा हम तात्विक न्याय की स्थापना कर सकते हैं। प्रक्रियात्मक रॉल्स कहते हैं प्रक्रिया प्रक्रियात्मक न्याय से यह संकेत मिलता है कि न्याय के जो सिद्धांत सर्वसम्मति से स्वीकार किए जाएं, सर्वसम्मति से जो न्याय के सिद्धांत स्वीकार कर लिए जाएंगे, उनके प्रयोग के लिए जो वितरण की व्यवस्था होगी वह अस्तित्व में आएगी और वह न्यायपूर्ण होगी। यानी कि सर्वसम्मति से जो हमें स्वीकार करेंगे न्याय और वस्तुओं के वितरण के लिए जो व्यवस्था आएगी वह व्यवस्था क्या होगी, न्यायपूर्ण होगी। वस्तुतः व्यक्ति की गरिमा जो है वह रॉल्स के न्याय प्रणाली का केंद्र बिंदु है। व्यक्ति की गरिमा रॉल्स के न्याय प्रणाली का केंद्र बिंदु है। रॉल्स उपयोगितावादी सिद्धांत का खंडन करते हैं। जिस तरह से उपयोगितावादी सिद्धांत के अंतर्गत अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख पर बल दिया जाता था, लेकिन रॉल्स कहते हैं कि जो अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख है उस सुख में जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं, जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं या जिनकी संख्या कम है, वह वह क्या हो जाएंगे, दुखी हो जाएंगे, वह दुखी हो जाएंगे। उनकी तरफ उपयोगितावाद में ध्यान नहीं दिया जाता है। बेंथम अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख की बात करता है, लेकिन वहीं रॉल्स सभी लोगों के सुख की बात करता है या सभी लोगों के सुख की बात करता है। जो समाज में अल्पसंख्यक वर्ग हैं, जो दुर्बल वर्ग हैं, उन तक भी विभिन्न सुविधाएं पहुंचनी चाहिए, विभिन्न सुविधाएं उन तक भी पहुंचनी चाहिए, उनको भी स्वतंत्रता का अधिकार होना चाहिए, उनको भी आ, समानता का अधिकार होना चाहिए। रॉल्स यहाँ पर कहता है कि अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख को यदि किसी एक व्यक्ति को दास बना लिया जाता है तो उस दास से सभी लोगों को सुख प्राप्त होता है, दास से सभी लोगों को सुख प्राप्त होता है, लेकिन दास की स्थिति क्या होती है, उसकी दीनहीन की स्थिति हो जाती है और कोई व्यक्ति दास नहीं बनना चाहेगा, कोई व्यक्ति दास नहीं बनना चाहेगा। अतः अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख की बजाय सभी लोगों के सुखों पर ध्यान देना चाहिए और सभी लोगों के सुखों के लिए हमें न्याय की प्रतिस्थापना करनी चाहिए, न्याय की स्थापना करनी चाहिए। रॉल्स कहता है कि सुखी लोगों के सुख को कितना ही क्यों न बढ़ा दिया जाए, सुखी लोगों के सुख को कितना ही क्यों न बढ़ा दिया जाए, उससे दुखी लोगों के दुख को कम नहीं किया जा सकता, दुखी लोगों के दुख को कम नहीं किया जा सकता या दुखी लोगों के या दुखी लोगों के दुख का हिसाब बराबर नहीं किया जा सकता है। आइए हम देखते हैं रॉल्स ने न्याय की स्थापना करने के लिए किस तर्क की किस तर्क प्रणाली का प्रयोग किया है। तर्क प्रणाली, रॉल्स की जो तर्क तर्क प्रणाली है वो कैसी तर्क तर्क प्रणाली है। पहले तो रॉल्स अपने न्याय को शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय का शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय कहता है। यानी कि यह प्रोसेस, प्रोसेस या प्रोसेस के अधीन है, या प्रोसेस के अधीन है। यानी कि यह जब लोगों में स्थापना किया जाएगा, मतलब कि एक प्रक्रिया ऐसी होगी, उस प्रक्रिया के तहत सभी लोगों को न्याय दिया जाएगा, उस प्रक्रिया के तहत सभी लोगों को न्याय दिया जाएगा। जैसे कि लिबर्टी, लिबर्टी यानी कि स्वतंत्रता, सभी लोगों को यह स्वतंत्रता क्या है, प्रक्रियात्मक न्याय है। यह स्वतंत्रता सभी लोगों को दी जाएगी और स्वतंत्रता से तात्विक न्याय यानी कि समानता की स्थापना हो सकेगी, समानता की स्थापना हो सकेगी। तो रॉल्स अपने न्याय का सिद्धांत, अपने न्याय सिद्धांत का विश्लेषण करने में एक तर्क प्रणाली का प्रयोग करता है। रॉल्स ने तर्क प्रणाली का उपयोग करने के लिए सामाजिक संविदा सिद्धांत का सहारा लिया है, सामाजिक संविदा सिद्धांत का सहारा लिया है। वह संविदा सिद्धांत के आधार पर अपना, अपने तर्क का प्रयोग करता है। वह कहता है कि संविदा सिद्धांत के अंतर्गत जो प्राकृतिक अवस्था होती है, प्राकृतिक अवस्था होती है, उस प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों को कुछ भी पता नहीं होता है। प्राकृतिक अवस्था में व्यक्तियों को कुछ भी पता नहीं होता है। यानी कि जो हॉब्स ने प्राकृतिक अवस्था का वर्णन किया है, लॉक ने किया है, रूसो ने किया है, जो प्राकृतिक अवस्था होती है उसमें पूरी तरह से मनुष्य अनजान होता है, अपने अधिकारों से, अपने कर्तव्यों से, अपने स्वतंत्रता से मनुष्य अनजान होता है। वह मिलजुल कर रहता है, वह नदी से पानी पीता है, पेड़ से फल तोड़ के खा लेता है, यानी कि समूह बनाकर रहता है और समानता के साथ रहता है। न ज्ञान होता है, न विज्ञान होता है, न कला होती है, न संस्कृति होती है, न, न संस्कृति होती है, न सभ्यता होती है, यानी कि कुछ भी नहीं होता है। मनुष्य पूर्ण रूप से प्राकृतिक अवस्था में रहते हैं। तो रॉल्स यहाँ प्राकृतिक अवस्था का प्रयोग किया है अपने न्याय सिद्धांत में। वह कहते हैं कि जो हमारी सामाजिक व्यवस्था है, हमारी जो सामाजिक व्यवस्था है, उस सामाजिक व्यवस्था में हम देख सकते हैं कि किसी के पास अधिक अधिकार हैं, किसी के पास अधिक शक्तियाँ हैं, किसी के पास सत्ता है, किसी के पास अधिक धन है, किसी के पास उपभोग करने के विभिन्न साधन हैं, किसी के पास बिल्कुल नहीं है। तो ये जो सामाजिक विषमता हमारे समाज में व्याप्त है, तो रॉल्स कहते हैं कि यदि सामाजिक विषमता को दूर करना है, यदि सामाजिक विषमता को दूर करना है तो हमें प्राकृतिक अवस्था में जाना होगा, प्राकृतिक अवस्था में जाना होगा, प्राकृतिक अवस्था में जाकर हमें चिंतन करना होगा, विश्लेषण करना होगा। यानी कि व्यक्तियों को जब पुनः प्राकृतिक अवस्था में ला दिया जाएगा तो प्राकृतिक, प्राकृतिक अवस्था में आकर व्यक्ति सामाजिक हितों के लिए कार्य करेगा, नियम बनाएगा, कानून बनाएगा। यानी कि जो न्याय की स्थापना कौन करता है, कानून की स्थापना कौन करता है, व्यक्ति ही करते हैं। तो व्यक्ति, सारे व्यक्ति कानून बनाएंगे, सारे व्यक्ति मिलकर कानून बनाएंगे उस अज्ञान, उस प्राकृतिक अवस्था में जाकर। और इस प्राकृतिक अवस्था में जब जाएंगे तो प्राकृतिक अवस्था में जब जाएंगे तो इसमें व्यक्ति को भावी समाज का कोई दर्शन नहीं होगा। यानी कि, यानी कि रॉल्स इसको अज्ञानता का आवरण कहता है, अज्ञानता का आवरण।
अज्ञानता का आवरण, veil of ignorance, ignorance, veil of ignorance. तो रॉल्स कहता है कि जो मूल स्थिति होगी, यानी कि जो मूल स्थिति यानी प्राकृतिक अवस्था की जो स्थिति होगी वह मूल स्थिति में होगी। जब व्यक्ति उस प्राकृतिक अवस्था में चला जाएगा, प्राकृतिक अवस्था में जब वापस चला जाएगा तो उसको कोई भी ज्ञान नहीं होगा, इस भावी समाज का निर्माण करने के लिए ज्ञान नहीं होगा। यह जो स्थिति होगी एक काल्पनिक स्थिति है जिसमें कि मनुष्य अपनी अपनी आवश्यकताओं, हितों, निपुणताओं, योग्यताओं आदि से बिल्कुल अनजान होते हैं, यानी कि व्यक्ति अपनी प्रतिभा से अनजान होते हैं, कला से अनजान होते हैं, यानी कि बहुत सी चीज़ों से अनजान होते हैं, लेकिन बिल्कुल अनजान नहीं होते हैं, उनको थोड़ा बहुत ज्ञान तो रहता ही तो रहता ही है। तो इस तरह इस तरह से रॉल्स कहता है कि व्यक्ति प्राकृतिक अवस्था में जब जाते हैं तो उनके ऊपर अज्ञानता का आवरण चढ़ जाता है, यानी कि वह समाज में देख नहीं सकते हैं, समाज में देख नहीं सकते हैं जो उनको, यानी कि वह समाज के भावी नीतियों को या समाज की विषमताओं को देख नहीं सकते हैं। वह सारे समान होते हैं, सारे व्यक्ति क्या होते हैं, समान होते हैं। इन असमानताओं को, इन विषमताओं को वह देख नहीं सकते हैं। मनुष्य यह नहीं जानते हैं कि कौन-कौन सी बातों से संघर्ष होगा, कौन-कौन सी बातें से, कौन-कौन सी बातों से समाज में संघर्ष पैदा होती है। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि सामाजिक विषमता के बारे में उनको ज्ञान नहीं होता है। उनको ये भी ज्ञान नहीं होता है कि श्वेत कौन है, अश्वेत कौन है, अमीर कौन है, गरीब कौन है, पूंजीपति कौन है, श्रमिक कौन है। इस मूल स्थिति में सभी लोग एक ही स्थिति में होते हैं। प्राकृतिक अवस्था में मूल स्थिति होती है तो सभी लोग एक ही स्थिति में होते हैं। ऐसी स्थिति में जब उनको कानून बनाना होगा, यानी कि ऐसी स्थिति में जब उन व्यक्तियों को समाज के लिए न्याय बनाना होगा, कानून बनाना होगा, तो वह किस प्रकार से कानून बनाएंगे, किस प्रकार से न्याय की स्थापना करेंगे। और उनको यह भी ज्ञात नहीं होगा कि समाज में किस आधार पर भेदभाव किया जाएगा, परंतु उनको अर्थशास्त्र और मनोविज्ञान की थोड़ा बहुत जानकारी होती है और न्याय का बोध भी उनको होता है। तो अज्ञानता के आवरण में बैठे हुए मनुष्यों पर कुछ प्रतिबंध होता है, कुछ प्रतिबंध लगा होता है जो नैतिक, जो नैतिकता के विचार के साथ जुड़े होते हैं, परंतु उन्हें उन बातों की जानकारी नहीं होती है जो उन्हें मन में परस्पर विरोध या पूर्वाग्रह पैदा करती हों। रॉल्स ने मूल स्थिति में जिन मनुष्यों की कल्पना की है वह विवेकशील करता है। मूल स्थिति में जिन मनुष्य की कल्पना की है वह क्या है, विवेकशील करता है, विवेकशील करता है, यानी कि इनके अंदर विवेक है और यह कानून बनाने चा-, कानून बनाना चाहते हैं, विवेकशील करता है, जो न्याय के नियमों का पता लगाने के उद्देश्य से परस्पर सहमत पर पहुंचने के लिए एकत्र हुए हैं। यानी कि यह न्याय के नियमों का पता लगाने के लिए परस्पर सहमति पर सहमति से उत-, सहमति से एकत्रित हुए हैं, सहमति से वह एकत्र हुए हैं।
वह कहते हैं, रॉल्स कहता है कि वह व्यक्ति जो होते हैं, जो अज्ञानता के आवरण में बैठे होते हैं, वह स्वार्थी तो होते हैं, स्वार्थी तो होते हैं, परंतु उनमें अह की भावना विद्यमान नहीं होती है, वह ईगो उनमें नहीं होता है। नैतिक नियमों से बंधे नैतिक नियमों से बंधे होने के कारण वह निपट स्वार्थी नहीं हो सकते हैं। दूसरे दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो स्वार्थ की भावना होती है उस पर नैतिकता की भावना हावी रहती है, यानी कि स्वार्थ की भावना पर नैतिकता की भावना का अंकुश रहता है। उनका उद्देश्य अपने अपने लिए प्रारंभिक वस्तुओं के वृद्धि से होता है। वह सभी लोग अपने लिए वस्तुएं चाहते हैं, सुविधाएं चाहते हैं और और दूसरों की यह सुविधाएं किस मात्रा में मिलती हैं इससे उनको फर्क नहीं पड़ता है। प्रारंभिक वस्तुओं में अधिक जो जो व्यक्तियों की प्रारंभिक वस्तुएं होती हैं उसमें अधिकार होते हैं, स्वतंत्रताएं हैं, शक्तियां हैं, अवसर हैं और आय और संपदा का वितरण है तथा आत्मसम्मान के साधन समाहित हैं। इन व्यक्तियों की एक विशेषता होती है कि वह जोखिम उठाने को तैयार नहीं होते हैं और अपनी अज्ञानता के कारण वो अज्ञानता के कारण वो दांव पेच नहीं लगा सकते हैं। तो इस अनिश्चितता की स्थिति में उनमें जो विकल्प होंगे उनमें से सबसे कम हानिप्रद रास्ता तैयार करेंगे। ये सारे जो व्यक्ति होंगे ये सबसे कम हानिप्रद रास्ता तैयार करेंगे। यानी कि कहना का यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि समाज में विभिन्न लोग बैठे हुए हैं, इसमें ए भी है, बी भी है, सी भी है और डी भी है। ये समाज में के विभिन्न वर्ग हैं। तो ये जो समाज के विभिन्न लोग बैठे हुए हैं, यह जब कानून बनाएंगे या न्याय की प्रस्थापना करेंगे तो यह सबको देखते हुए करेंगे। यानी कि ये सबसे अमीर है, बी उससे कम अमीर है, सी उससे कम अमीर है और डी जो है बिल्कुल दीनहीन की स्थिति में है, दीनहीन की स्थिति में है। तो इनको कुछ पता, इनको आ, कुछ पता नहीं है। तो ये तो इन व्यक्तियों को कुछ पता नहीं है जो विवेकशील करता है, जो विवेकशील करता है। तो यह यह ये भी नियम बना सकते हैं, ये भी नियम बना सकते हैं, सी भी नियम बना सकते हैं, लेकिन डी वाला, डी के, डी, लेकिन डी पर स्वयं को नहीं रखेंगे, अपने को डी के स्थिति पे नहीं रखेंगे, दीनहीन स्थिति पर नहीं रखेंगे। यानी कि वह नहीं चाहेंगे कि हम कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि हम इस डी वाले स्थिति पर आ जाते हैं, वह हमेशा इसी स्थिति पर रखना चाहेंगे, इसी स्थिति पर रखना चाहेंगे। यदि इस स्थिति में नहीं रखना चाहेंगे तो मध्यम स्थिति पर रखना चाहेंगे, ताकि उनको सभी वस्तुएं मिलती रहे, सभी भौतिक संसाधन उनको प्राप्त होता रहे। तो यह इस तरह से कानून जब जब इनको इस इन इन रिस्क से पता तो चूंकि इनके ऊपर अज्ञानता का आवरण होता है, इसलिए अब यह स्वयं को इस स्थिति में नहीं रखेंगे, न स्वयं को इस स्थिति में नहीं रखेंगे, न स्वयं को इस स्थिति में रखेंगे। ऐसी स्थिति में यह सबके लिए समान कानून बनाएंगे। यह जो व्यक्ति होंगे सारे, जो प्राकृतिक अवस्था में बैठे हुए व्यक्ति होंगे, यह सबके लिए समान कानून बनाएंगे। यानी कि इस प्रकार की समा, इस प्रकार की सामाजिक व्यवस्था की स्थापना करेंगे कि जिसमें कि यह भी रह सकें, कम असमानता हो, जिसमें कि कम असमानता हो।
रॉल्स कहता है कि जब ये मूल स्थिति होती है, यानी कि मूल स्थिति यानी कि व्यक्ति अज्ञानता के पर्दे में होता है, वेल ऑफ इग्नोरेंस में होता है, तो वह कुछ बातों को सोचता है और कुछ नियम को स्वीकार करता है, कुछ नियम को स्वीकार करता है। वह नियम कौन-कौन सा है? समान स्वतंत्रता का सिद्धांत। जब व्यक्ति अज्ञानता के आवरण में बैठा रहता है तो वह किस प्रकार की नीतियां बनाएगा, किस तरह के सामाजिक व्यवस्था की रचना करेगा। इसमें रॉल्स का यह कहना है कि व्यक्ति समान स्वतंत्रता का सिद्धांत के सिद्धांत को ध्यान में रखेगा, क्योंकि उसको भी स्वतंत्रता चाहिए, यानी कि उसको भी उतनी ही स्वतंत्रता चाहिए जितनी कि और लोगों को चाहिए, यानी कि सभी लोगों को बराबर स्वतंत्रता चाहिए, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को सबसे व्यापक स्वतंत्रता का ऐसा समान अधिकार प्राप्त होना चाहिए जो दूसरों को भी वैसी स्वतंत्रता मिले जैसे कि उसको खुद को मिले, यानी कि हमको जितनी स्वतंत्रता मिलनी चाहिए उतनी आपको भी मिलनी चाहिए। अब फिर रॉल्स भेदमूलक सिद्धांत की स्थापना करता है। वह कहता है कि समाज में हम समानता स्थापित नहीं कर सकते हैं। यदि समानता स्थापित कर लेंगे, यदि समान, यदि समानता स्थापित कर लिया जाए, यानी कि पूर्ण समानता स्थापित कर लिया जाए, तो इससे राज्य की स्थिति दीनहीन और हो जाएगी, यानी कि राज्य की स्थिति क्या हो जाएगी, दीनहीन हो जाएगी, या राज्य का विकास अवरुद्ध हो जाएगा यदि पूर्ण समानता की स्थापना कर दी जाए। यानी कि जब सभी लोगों को अमीर बना दिया जाए, सभी लोगों को अमीर बना दिया जाए तो हमारे समाज की सामाजिक व्यवस्था क्या होगी, इसकी कल्पना आप लोग समझ कर सकते हैं। इसकी कल्पना आप लोग कर सकते हैं कि फिर कोई काम नहीं करना चाहेगा, कोई राष्ट्रहित के लिए नहीं काम करना चाहेगा, कोई निर्माण कार्य में नहीं लगेगा, कोई सड़क नहीं बनाना चाहेगा, फिर वो काम कौन करेगा? तो सामाजिक विषमता थोड़ी बहुत होनी चाहिए। रॉल्स जो विषम, रॉल्स जिस समानता की बात करता है वह है आय की समानता हो, अधिक से अधिक आय की समानता हो। आय की समानता का मतलब जो कार्य हम कर रहे हैं वही कार्य आप भी करें तो सबको समान वेतन मिले। पद की समानता हो, सबको राजनीतिक अधिकार मिले, सबको स्वतंत्रता मिले, सबको समानता मिले, सबको प्रतिष्ठा मिले, यानी कि मान सम्मान सबको मिले। राल की, रॉल्स के न्याय व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु है वह व्यक्ति की गरिमा है। वह चाहता था कि सभी लोग सम्मान पूर्वक जीवें, सभी लोग सम्मान पूर्वक जिएं और सबको सम्मान मिले, और समाज में किसी प्रकार के वर्ग के आधार पर, जाति के आधार पर, कर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाए। तो वह कहता है कि सबको समान स्वतंत्रताएं मिलनी चाहिए और समान स्वतंत्रताएं के साथ साथ समाज में भेदमूलक सिद्धांत को भी लागू किया जाना चाहिए। यानी कि भेदमूलक सिद्धांत यह मांग करता है कि प्राथमिक वस्तुओं के समान वितरण से किसी भी तरह की छूट को तभी उचित ठहराया जाए। यानी कि प्राथमिक वस्तुओं के समान वितरण से छूट में किसी छूट में छूट को तभी तभी उचित उचित ठहराया जा सकता है जब यह सिद्ध किया जा सके, जब यह सिद्ध किया जा सके कि इससे हीनतम स्थिति वाले मनुष्यों का अधिकतम लाभ होगा। जब यह सिद्ध किया जा सके कि इससे हीनतम स्थिति वाले व्यक्तियों का अधिकतम लाभ होगा। दूसरे शब्दों में किसी व्यक्ति की असाधारण योग्यता और परिश्रम के लिए विशेष विशेष पुरस्कार तभी न्याय संगत होगा।
जब उससे समाज के दीनहीन व्यक्तियों को अधिकतम लाभ पहुंचे। यानी कि यदि हम किसी व्यक्ति को पुरस्कार देते हैं, किसी व्यक्ति को सम्मान देते हैं, तो यह सम्मान या पुरस्कार तभी न्यायसंगत होता है जब उसने समाज के लिए कार्य किया हो, जब उससे समाज को अधिकतम लाभ पहुंचा हो, जो दीनहीन स्थिति वाले व्यक्ति हों वो अधिकतम लाभ की स्थिति में हो। तो ये सभी शर्तें पूरी हो जाने के पश्चात जो कॉम्पिटिटिव इकोनॉमिक व्यवस्था होगी, यानी कि प्रतिस्पर्धात्मक अर्थव्यवस्था होगी, उसमें कार्य कुशलता के आधार पे कार्य कुशलता के मानदंड को लागू किया जा सकता है। जो हमारी सामाजिक आर्थिक व्यवस्था होगी, कार्य कुशलता के आधार पर कार्य कुशलता के मानदंड को लागू कर सकते हैं। जो हमारी सामाजिक आर्थिक व्यवस्था होगी, कार्य कुशलता के मानदंड को उसमें लागू कर सकते हैं। जबकि रॉल्स के रॉल्स के जो आलोचक हैं यह आरोप लगाते हैं कि रॉल्स ने पूंजीवादी व्यवस्था को प्रोत्साहन दिया है, पूंजीवादी व्यवस्था को उसने प्रोत्साहन दिया है, परंतु यह नहीं भूलना चाहिए कि ये शर्तें पूरी हो जाने के बाद, परंतु यह नहीं भूलनी, यह नहीं भूलना चाहिए कि ये शर्तें पूरी, रॉल्स की ये शर्तें पूरी हो जाने के बाद पूंजीवादी व्यवस्था के उपरांत एक नया मानवीय चेहरा सामने आएगा। और इस तरह से अवसर की उचित समता, समानता, अवसर की उचित समानता। अब रॉल्स कहता है कि सभी व्यक्तियों को, चाहे किसी भी वर्ग के हों, अवसर की समानता मिलनी चाहिए, सबको अवसर मिलना चाहिए, सबको अवसर मिलना चाहिए, वह किसी भी वर्ग के हों, सारे व्यक्तियों को, राज्य के सारे व्यक्तियों को अवसर की समानता मिलनी चाहिए ताकि वह अधिक से अधिक कार्य कर सकें, अपने योग्यता के अनुसार कार्य कर सकें। तो अवसर की समानता सबको प्राप्त होनी चाहिए। तो इस तरह से रॉल्स समाज में या राज्य में न्याय व्यवस्था की स्थापना करना चाहता है। वह सम, सबको समान स्वतंत्रता देना चाहता है और भेदमूलक सिद्धांत के साथ साथ वह सभी लोगों में समानता स्थापित करना चाहता है, अवसर की उचित समानता सबको देना चाहता है। रॉल्स ने अपने न्याय सिद्धांत में सामाजिक और आर्थिक व्यवस्थाओं का एक क्रम विन्यास रखा है, एक क्रम विन्यास रखा है कि सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था भी होती रही। तो न्याय के दूसरे सिद्धांत के अंतर्गत रॉल्स ने अवसर की उचित समानता को न्याय की पहली शर्त माना है। अवसर की उचित समानता को रॉल्स ने न्याय की पहली शर्त माना है। वह कहता है कि यह शर्त पूरी हो जाने के बाद भेदमूलक सिद्धांत का प्रयोग शुरू होता है। यह शर्त पूरी हो जाने के बाद भेदमूलक सिद्धांत का भेदमूलक सिद्धांत का शर्त शुरू होता है। इसमें सर्वप्रथम यह मानकर चला जाता है कि प्रारंभिक वस्तुओं का समान वितरण कैसे हो, प्रारंभिक वस्तुओं का समान वितरण कैसे हो या प्रारंभिक वस्तुओं का समान वितरण होना चाहिए। इस नियम से किसी तरह की छूट तभी प्रदान की जा सकती है या किसी तरह की छूट को तभी उचित ठहराया जा सकता है जब उसका परिणाम लाभ के रूप में सामने आया हो, जब उसका परिणाम लाभ के रूप में सामने आया हो।
तो रॉल्स कहता है कि जो नियमों की समानता है, जो इन नियमों से यानी कि विभिन्न नियमों से जो छूट प्रदान की जानी चाहिए, उस छूट यह देखना चाहिए कि उस छूट से समाज को लाभ हुआ है, उस छूट से समाज को लाभ हुआ है। यानी कि कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो प्रतिभाशाली होते हैं, काफ़ी योग्य होते हैं, राज के द्वारा उनको पद दिया जाता है, उनको पुरस्कार दिया जाता है। तो यह राज को यह देखना चाहिए कि उससे समाज को कितना लाभ हुआ है, समाज को कितना लाभ हुआ है या उसने समाज को कितना लाभ पहुंचाया है। जो दीनहीन स्थिति वाले व्यक्ति हैं, दीनहीन स्थिति वाले व्यक्ति हैं, उन दीनहीन स्थिति वाले व्यक्तियों को कितना लाभ हुआ है, दीनहीन स्थिति वाले व्यक्तियों को कितना लाभ हुआ है। यानी कि रॉल्स का कहना है कि इन विभिन्न सामाजिक, इन विभिन्न नियमों से छूट तभी देनी चाहिए जब उससे समाज के विभिन्न वर्गों को लाभ हुआ है, दीनहीन वर्गों को, दीनहीन लोगों को लाभ हुआ है। जैसे हम किसी व्यक्ति को, किसी व्यक्ति को कोई पद देते हैं, कोई पद देते हैं किसी व्यक्ति को, कोई राजनीतिक पद देते हैं, तो हमें सबसे पहले यह देखना चाहिए यह व्यक्ति जो है, यह व्यक्ति इसने कौन सा कार्य किया है, समाज से क्या लाभ पहुंचा है, या फिर समाज के जो वंचित वर्ग, वंचित वर्ग है, वंचित तबका है, उस, इस व्यक्ति ने उनको कितना लाभ पहुंचाया है या राष्ट्र को कितना लाभ पहुंचाया है। हम अनायास ही किसी को पद नहीं दे सकते हैं, किसी को प्रतिष्ठा नहीं दे सकते हैं। किसी को पद या प्रतिष्ठा देने के पूर्व हमें उसके कार्यों का विश्लेषण करना होगा, उसके योगदान को देखना होगा कि उसने दीनहीन दीन, दीन ही समाज के दीन या हीनतम स्थिति को कितना लाभ पहुंचाया है। इस तरह से जॉन रॉल्स उपयोगितावादी सिद्धांत का खंडन करते हैं, उपयोगितावादी सिद्धांत का खंडन करते हैं। वह कहते हैं कि उपयोगितावाद का आधार है अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख, लेकिन इस अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम सुख में कुछ ऐसे अल्पसंख्यक वर्ग हो जाते हैं जिन तक सुख नहीं पहुंच पाते हैं। यानी कि उपयोगितावाद अधिकतम व्यक्तियों की बात करता है, लेकिन जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत सभी लोगों के लिए बात करता है। यह कहते हैं कि सभी लोगों को सुख सुविधाएं मिलनी चाहिए, सभी लोगों को सुख सुविधाएं मिलनी चाहिए। जो अधिकतम लोग हैं वह अल्पसंख्यक वर्गों को अपना दास नहीं बना सकते हैं, अपने अपने को दास नहीं बना सकते हैं। क्योंकि जो अधिकतम लोग हैं वह खुद दास नहीं बन सकते हैं, तो इसलिए वह अल्पसंख्यक वर्ग को भी दास नहीं बना सकते हैं, अपना गुलाम नहीं बना सकते हैं। तो जो अल्पसंख्यक वर्ग है उनको भी समानता मिलनी चाहिए, उनको भी अधिकार मिलना चाहिए, उनको भी स्वतंत्रताएं मिलनी चाहिए, उनको भी प्राथमिक वस्तुएं जो होती हैं उनको भी प्राप्त होनी चाहिए। तो समाज में जो प्राथमिक वस्तुओं का वितरण है वह न्यायपूर्ण होना चाहिए, स्वतंत्रता सबको प्राप्त होनी चाहिए, समाज की जो सामाजिक व्यवस्था है वह समानतापूर्ण होनी चाहिए, व्यक्ति की गरिमा को सबके, सभी व्यक्तियों की गरिमा को ध्यान रखा जाए, सभी व्यक्तियों के श्रम के योगदान को ध्यान में रखा जाए, सभी व्यक्ति के कार्यों को ध्यान में रखा जाए। यानी कि जो सामाजिक विषमता है उसका अंत करके हम सामाजिक न्याय की स्थापना कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? सबको वस्तुएं देकर, सबको लाभ पहुंचा कर कर सकते हैं, सबको स्वतंत्रता देकर, सबको अधिकार देकर, सबको कानून का संरक्षण देकर, सबको सबके साथ प्राथमिक वस्तुओं का वितरण सुनिश्चित करके आय और संपदा के जो साधन हैं सबको उपलब्ध कराकर हम एक हम एक समरसपूर्ण समाज की स्थापना कर सकते हैं, जिसमें सभी लोगों का विकास हो, सभी लोगों के पास अधिकार होंगे, सभी लोगों के पास अवसर की समानताएं होंगी। तो हम इस तरह से समानतापूर्ण समाज की स्थापना कर सकते हैं। यही रॉल्स का न्याय सिद्धांत है। यानी कि रॉल्स के न्याय सिद्धांत में समानता, समाज को, समाज में समानता की स्थापना करना ही रॉल्स का उद्देश्य है। जो प्राथमिक वस्तुएं हैं उनका वितरण करना ही रॉल्स का उद्देश्य है, समानतापूर्ण वितरण करना ही रॉल्स का उद्देश्य है। जो अधिकार हैं, अवसर की अवसर की समानता हैं, जो स्वतंत्रताएं हैं, इन सबको समस्त वर्गों को, सब समाज के सभी लोगों को प्रदान किया जाना चाहिए ताकि वह अपना न्यायोचित विकास कर सकें। इस वीडियो में मैंने रॉल्स के न्याय सिद्धांत को संक्षेप में बताया। अब मैं आपको B.A. थर्ड ईयर पंचम सेमेस्टर या फिफ्थ सेमेस्टर की तरफ ले, ले चलूँगा। फिफ्थ सेमेस्टर में दो पेपर हमको पढ़ाने हैं, पहला है लोक प्रशासन और दूसरा है तुलनात्मक राजनीति और तुलनात्मक शासन और राजनीति, जिसमें हमें विभिन्न देशों के संविधानों का अध्ययन करना है। तो लोक प्रशासन पे मैं तीन वीडियो डाल रखा हूँ। अब मैं आप लोगों को पंचम सेमेस्टर से लोक प्रशासन शुरू करूँगा। तो यह मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।